नमस्कार आदाब दोस्तो तो चले आज फिर हम आप लोगों के लिए लिख रखा गए हैं देश और दुनिया की तमाम ताजा बड़ी खबरे Breaking News एक करके तमाम बड़ी खबरे आपके सामने रखेंगे सबसे पहले और बड़ी खबर में हम आपको बताएंगे दोस्तो 14 राज्यों की उनकिस विधानसभा सीटों पर हुए उपचुनाओ के फाइनल रिजल्ट घोसित हो गया है यहाँ पर कई राज्यों के अंदर बीजेपी का सुपड़ा साफ हो गया है एक एकर के तमाम राज्यों के आकड़े हम आपको बताएंगे, रिजल्ट बताएंगे कौन सी राज्यों में, कौन सी पर्टी कितने सीटों पर जीती है वहीं अगली बड़ी कबर में हम आपको बताएंगे दोस्तों मुसलमानों के खिलाफ बीजेपी के एक नेता का एक और विवादित बयान मुसलमानों को मारने की धंकी के साथ साथ कई आपती जनक शब्दों का क्या इस्तेमाल क्या कुछ कहा इसकी विजनकारी देंगे वहीं अगली बड़ी कबर में हम आपको बताएंगे दोस्तों लखीमपूर खीरी में किसानों को कार से कुचलने वाले मुख्यारोपी के पिता और देश के ग्रहराज मंत्री अजय मिश्रा टेनी की एक बार फिर से धंकी भरा बयान सामने आया है यहाँ पर दोस्तों लखीमपूर वाइलेंस को लेकर के उन्होंने दूसरे लोगों को दूसरे पार्टी के लोगों को धंकी दी है किया कुछ कहा इसकी भी जनकारी देंगा वही अगली बड़ी कबर में हम आपको बताएंगे दोस्तों इतर पर्देश की योगी सरकार एक बड़े घोटाले में फस गई यह दोस्तों कौन सा वो खोट अला इसकी भी जैनकारी देंगे वहीं अगली बड़ी कबर में हम आपको बताएंगे दोश्टो देश के क्रसी मंतरी और किंद्री मंतरी नरेंदर सिंग तोमर को ले करके कोट से बड़ी कबर सामने आ रही है कोट से उनको लेकर के ताजा अपडेट जिससे बीजेपी में सन्नाटा पसर गया क्या है इसकी भी जनकार देंगा वहीं अगली बड़ी कबर में हम आपको बताएंगे दोस्तों उत्तर परदेश में होने वाले विधान सभा चुनाव से पहले कांग्रेस पार्टी के दिगज नेता सचिन पाइलेट का बड़ा दावा वीजेपी उत्तर परदेश के विधान सभा चुनाव हार जाएगी ये कहते विरों ने दावा क्या है क्या कुछ कहा इसकी भी जनकार देंगा वहीं अगली बड़ी कबर में हम आपको बताएंगे दोस्तों लखीम पुर्खीरी में किसानों को कार से कुचलने वाले आशीष मिस्रा को ले करके हाई कोट से बड़ी कबर सामने आ रही है इसकी भी जनकार देंगा वहीं अगली बड़ी कबर में हम आपको बताएंगे दोस्तों पंजाब के पूर्व मुख्यमंत्री और कांग्रेस के दिगजनेता नौजोद सिंग सिध्धू के बाद अब आमरींदर सिंग का एक बड़ा आइलान हुआ है क्या कुछ है इसकी भी जनकर देंगे उससे पहले चोटी से टिक्वेस करेंगे दोस्तों इस वीडियो को जबर साथ लाइक करिए शेर करिए चैनल को सब्सक्राइब करके बिल आइकन को ज़रूर पिसकर लिजे बात करते हैं पहली और बड़ी कबर की जैसा कि आप सभी जानत जो है खत्म हुई और कल इसके रिजल्ट फाइनल हो गए हैं जानकारी के मताबिक बता जारा कि देश के 13 राजियों के 29 सीटों पर हुए उप्चुनाओ में जो है असम की पांच पशिम मंगाल की चार मद्परदेश सिमाचल और मेगाला की तीन-तीन सीटे करनाटक और बिह में दोनों सीटे जो है बीजेपी और एंडिये के खाते में गई आने की जेडियू जीती है मद्परदेश में दो सीटे जो है बीजेपी जीती है तेलंगाना की एक करनाटक की एक मिजोरम की एक मिगाला की तेन सीटे जो है बीजेपी एंडिये के गड़बंधन में गई है वहीं बात करें कांग्रेस पार्टी और यूपीय की तो इनके खाते में महाराश्टर की एक, हिमाचल की तीन, राजस्थान की दो, करनाटक की एक, मध्यपरदेश की एक सीट इनके खाते में गई है अन्य दलों की अगर बात करें तो पश्यमंगाल में टीमसी ने चार अंधर परदेश में वाई, एसार कांग्रेस पार्टी ने एक, हर्याना में इने लों ने एक सीट जीती है जबकि अगर बात करें, लोगसबा की दो, लोगसबा में बीजेपी का सूपड़ा साफ हुआ है एक सीट पर कांग्रेस, एक पर शेष सेना सर्फ एक सीट बीजेपी के खाते में गई है खास बात तो ये रही कि पश्मंगाल में बीजेपी का फिर सिक्वार सुप्रा साफ हो गया है दिन हाटा में तुर्मूल कॉंग्रेस ने एक लाग चौन सट हजार नवासी मतों के अंतर से बीजेपी कंडिडेट को चुना हराया जबकि शांती पुर्मूल कॉंग्रेस ने चौन सट हजार चौना जीता और खरदा में तिरान नवे हजार आट सो बतिस वोटों से चौना जीता और गोसामबा में एक लाग तालिस जार क्यावन मतों के अंतर से बीजेपी कंडिडेट को चुना हराया यह है दोस्तो ताजा रिजल्ट बात करता है अगली बड़ी कबर की अगली बड़ी कबर यहां पर आरे दोस्तो मुसल्मानों को लेकर के बीजेपी के नेता का एक और विवादित बयान आप इस कبر को देख सकते हैं जमूर कश्मीर के बीजेपी नेता विकरम रानधावा ने कश्मीरी मुसल्मानों के खिलाम नफरती और भड़काओ बयान दिया है रानधा का एक वीडियो सोचल मीडिया पर वारल हो रहा है जिसमें वे कह रहे हैं कि जो है मार मार कर कश्मीरी मुसल्मानों की खाल उधेड़ दी जानी चाहिए जिसके बाद लगातार नके खालाब सोचल मीडिया से लेकर के मेंस्ट्रमी sépin मेडिया में हल चल्चल है और लगाता लोग इनके खलाब जो है अब कारवई करने की मांग कर रहे हैं ये अलग बात है कि बीजेपी इन पर कारवई कब तक करेगी बात करता है अगली बड़ी कबर की अगली बड़ी कबर आरी दोस्तो एक बार फिर से केंद्री ग्रह राजे मंतरी अजय मिश्रा टीनी का विवादित वयान सामने आया है आप इस खबर को देख सकते हैं दोस्तों करसी कानूनों के खलाब धरने पर बैठे और उनको काले जंडे दिखाने वाले इस तरह से किसानों को उन्होंने तिकुनिया वाइलेंस से पहले धंकी दी थी कुछ इसी तरह के लहजे में फिर से अजय मिश्रा टीनी ने धंकी दी है आपको हम खबर देख सकते हैं उतरप्रदेश के लखी पुर्खीरी जिले के तिकुनिया में हुई हिंसा को लेकर के सुर्खियों में आये केंद्रिक रह राज्य मंत्री अजय मिश्रा टीनी ने कहा है कि तिकुनिया में हुई घटना के दूरान पार्टी कारकरताओं की हत्या करने वाले लोक किसान नहीं थे उन्होंने दावा किया है कि विलोक बाहर से आये देखे और विड़ में शामिल होकर मौके का फायदा उठाया उन्होंने आगे कहा है कि जो है जुन लोगों ने हमारे करकरताओं को नुक्सान पहुचाया उनके हत्या कि उनको हम नहीं बक्षेंगे उनके साथ वैसा ही बताव करेंगे यानि कि एक बार फिर से बीजेपी नेता ग्रहराज मंत्री अजेमिश्रा टेनी ने खुले आम फिर से धंकियां देना शुरू कर दी है बात करता है अगली बड़ी कबर की अगली बड़ी कबर आरी दोस्तों उत्तर परदेश की योगी सरकार एक बड़े घोटाले में फस गई है आप इस खबर को देख सकते हैं सी एजी रिपोर्ट में ये बड़ा खुलासा हुआ है कि एक करोड पंद्रा लाख बच्चों को अभी तक नहीं मिले हैं स्कूल बैग अखलेश ने जारी किया था टेंडर बैeg कहां रह गए योगी जी ये कहते वे अखलेश यादों ने उत्तर प्रदेश की योगी सरकार के ओपर बड़ा हमला बोला है बात करता है अगली बड़ी ख़बर की अगली बड़ी ख़बर आरी दोश्तों अदेश के क्रसी मंतरी नरेंदर सिंग तोमर को ले करके कोड से बड़ी खबर सामने आरी है आप इस कबर को देख सेते कॉंगरेस ने तराहूल गांधी पर आपत्ती जनक टिपड़ी कर बुरे फसे केंदrí एक्रशि मंत्री नरेंदर सिंग् हमको हाई कोर्ट से फिलहाल राहत मिल गई है जरहकंड कोर्ट ने इस मामले में सुन्वाई करते में इस मामले में अगली आदेश कोई कठोर कारवाई पर रोग लगा दिया जिश्टिस एसके त्रिवेदी की पीटनेस मामले में सुनवाई करते वे आदेश दिया है कि अगली सुनवाई तक तोमर के खलाब कोई भी कारवई नहीं की जाएगी इस मामले में अगली सुनवाई बता जा रहा है कि फेवरबरी 2022 में होंगी दरसल केंद्रीक रसी मंत्री ने कुछ सालों पहले धनबाद में करक्रम के दुरान कांग्रेश संसरा राहूल गांधी की तुलना पूंच के बाल से की थी और इसी के खलाब उनके उपर मामला दर्ज हुआ था बत करता है अगली बड़ी कबर की अगली बड़ी कबर आ रही दोस्तों तिकुनिया में किसानों को कुछलने के मुख आरोपी आशीस मिस्रा टेनी को ले करके जो है अब कोट से बड़ी कबर सामने आ रही है दोस्तों आशीस मिस्रा की जमानत पर सुनवाई आज करेगा कोट जेल में मनेगी दिवाली या मिलेगी बिल इसका फैसला आज होगा यानि कि आशीस मिस्रा और फमोनों की जमानत पर आज कोट में जो है सुनवाई होगी किस पर क्या रहा नीचे कमण बसक्राइब जरूर बताए वीडियो को लाइक शेच चानल सब्सक्राइब जरूर करें